Hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कशन करने वाले हैं जर्नल बेयरिंग्स के बारे में। जर्नल बेयरिंग्स क्या होता है, कैसे काम करता है, इसके बारे में जानेंगे, यानी कि बेसिक डिटेल और इसके कंस्ट्रक्शन के बारे में भी हम समझ लेंगे और इसके साथ साथ Types of journal bearings के बारे में भी डिस्कशन कर लेंगे। तो ये वीडियो जो है वो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर हम बात करते हैं बेयरिंग के क्लासिफिकेशंस की, तो मेनली दो टाइप्स के बेयरिंग होते हैं। सबसे पहला होता है एंटी फ्रिक्शन बेयरिंग्स, जिसके अंदर आते हैं बॉल बेयरिंग्स और रोलर बेयरिंग्स, है ना। एंटी फ्रिक्शन बेयरिंग्स को ही रोलिंग कॉन्टैक्ट बेयरिंग्स भी कहा जाता है। जबकि जो दूसरा टाइप होता है वो होता है फ्रिक्शन बेयरिंग्स। फ्रिक्शन बेयरिंग्स के अंदर आते हैं जर्नल बेयरिंग्स। तो ये जो हमारा journal bearing है ये friction bearing है, जिसे कि sliding contact bearing भी कहा जाता है। जर्नल बेयरिंग्स का सबसे बड़ा एडवांटेज ये होता है कि journal bearing की लोड कैरिंग कैपेसिटी बहुत ज़्यादा होती है, यानी कि ये बहुत ज़्यादा लोड ले सकता है अगर हम इसको कंपेयर करें एंटी फ्रिक्शन बेयरिंग्स से। एंटी फ्रिक्शन बेयरिंग्स जितने भी होते हैं, बॉल बेयरिंग हो चाहे रोलर बेयरिंग्स हो, वो उतना लोड नहीं ले सकता जितना आपका journal bearing ले सकता है। friction bearing के अंतर्गत आता है journal bearing, और जैसा कि नाम से ही क्लियर है कि ये friction bearing है, तो यहाँ पर फ्रिक्शन बहुत ज़्यादा जनरेट होता है, क्योंकि यहाँ पर जो कांटेक्ट होता है वो सरफेस कांटेक्ट होता है, जिसे कि आप स्लाइडिंग कांटेक्ट भी बोल सकते हैं। और इसलिए यहाँ पर ल्यूब्रिकेशन का इस्तेमाल किया जाता है ताकि फ्रिक्शन से प्रोड्यूस हीट है उसे कम किया जा सके और वियर एंड टीयर होने से बेयरिंग और शाफ्ट को, जिसे कि जर्नल कहा जाता है यहाँ पर, उसे बचाया जा सके। तो चलिए सबसे पहले कंस्ट्रक्शंस और वर्किंग समझ लेते हैं सिंपल जर्नल बेयरिंग्स का। शाफ्ट के ऊपर बेयरिंग को फिट किया जाता है और शाफ्ट का वो हिस्सा जो बेयरिंग के अंदर आता है उसे ही जर्नल कहा जाता है। जर्नल बेयरिंग्स में किसी भी प्रकार के रोलिंग एलिमेंट्स का इस्तेमाल नहीं किया जाता है। रोलिंग एलिमेंट्स की हम बात करते हैं तो जैसे कि बॉल बेयरिंग्स में बॉल्स का इस्तेमाल किया जाता है, रोलर बेयरिंग्स में रोलर का इस्तेमाल किया जाता है। Journal bearing का कंस्ट्रक्शन बहुत ही सिंपल होता है। इसमें बेयरिंग का हाउसिंग होता है। बेयरिंग के हाउसिंग में इनसाइड में फिट होता है बुश, जिसे कि बेयरिंग लाइनर भी कहा जाता है। इसके अंदर में फिर आपका शाफ्ट फिट होता है। शाफ्ट का वो हिस्सा जो बेयरिंग के हाउसिंग के अंदर होता है उसे ही जर्नल कहा जाता है। और जर्नल और बेयरिंग के जो लाइनर है उसके बीच में क्लियरेंस होता है और उसी क्लियरेंस में ऑयल फिल किया जाता है, ल्यूब्रिकेटिंग ऑयल को फिल किया जाता है ताकि फ्रिक्शन जो है वो जनरेट ना हो। जब आपका शाफ्ट घूमेगा, रोटेट करेगा जर्नल, है ना, तो यहाँ पर फ्रिक्शन जनरेट होगा और उस फ्रिक्शन को रिड्यूस करने के लिए ल्यूब्रिकेटिंग ऑयल का इस्तेमाल किया जाता है। हाउसिंग में देख सकते हैं आप टॉप पर यहाँ पर होल है, पॉइंट है जहाँ से ऑयल को फिल किया जाता है। इसमें जो बेयरिंग का लाइनर है जिसे कि बुश कहा जाता है, वो देखिए फ्रिक्शन की वजह से वो वियर हो जाता है धीरे धीरे एक समय के बाद, तो उस वो रिप्लेसेबल रहता है, यानी कि बुश को निकाल सकते हैं आप और रिप्लेस कर सकते हैं। बुश जो होता है वो डक्टाइल मेटल का बना रहता है, जैसे कि ब्रास, ब्रॉन्ज या फिर गन मेटल। अब बात कर लेते हैं हम Types of journal bearing की। तो according to mechanical constructions journal bearings तीन टाइप के होते हैं। पहला हो गया सॉलिड journal bearing, दूसरा हो गया बुश्ड journal bearing, तीसरा हो गया प्लमर ब्लॉक यानी कि pedestal journal bearing. According to lubrication फिर से चार टाइप्स के journal bearing होते हैं। पहला हुआ हाइड्रोडायनेमिक बेयरिंग्स, दूसरा हुआ हाइड्रोस्टैटिक बेयरिंग्स, तीसरा हुआ थिन फिल्म ल्यूब्रिकेशंस, चौथा हुआ जीरो फिल्म ल्यूब्रिकेशन बेयरिंग्स। तो फ्रेंड्स ये सारे जो हैं आपके टाइप्स हैं। नेक्स्ट वीडियो में कोशिश करेंगे कि सारे टाइप्स को डिटेल्स में डिस्कस करें। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर एक परसेंट भी ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चैनल पर ऐसे ही 800 से ज़्यादा technical videos, industrial technical videos आपको मिल जाएंगे जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो सकते हैं। तो फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।